आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस question में आपसे पूचा गया है While chlorella is rapidly growing in an environment of CO2 the light is turned off हमने क्या किया एक chlorella जो grow कर रहा है एक environment CO2 enriched environment में तो उसकी जो light है वो turned कर दी हमने off and 14 CO2 मतलब कि radioactive carbon जो है हमने introduce किया तो distribution of radio activity during this light to dark change light से dark जब change हुआ उस दोरान जो distribute हुए radioactive carbon वो हमने study की तो देर बाद मार्ट increase तो उसमें क्या देखा हमने कि एक पहुत increase हुआ in compound A compound A की amount में तो increase हुआ मतलब कि compound A जो बन रहा था compound A उसमें तो C14 काफी मात्रा में मिला and decrease in compound B uity but compound B बन रहा था वो हमारा c 14 उसमें नहीं देखने को मिला कहने का मतलब है compound B बन ही नहीं रहा था तो इसलिए उसमें C14 देखने को नहीं मिला और हमारे जो compound A है वो काफी बन रहा था तो इसलिए हमें उसमें C14 देखने मिला तो अब हमें बताना है कि A और B compound क्या है तो देखें जब हम light को off कर देंगे suddenly तो क्या होगा हमारी जो assimilatory power है जैसे ATP और NATPH2 यह हमारे बनने बंद हो जाएंगे ठीक है तो हमारा Kelvin cycle है Kelvin cycle के 3 phases है एक phase है हमारा क्या fixation phase fixation phase सबसे पहला phase है उसमें पहार से हम CO2 लेते हैं तो CO2 पहार से कैसी आ रही है radioactive आ रही है और हमारा क्या बनता है फर्स phase में फॉस्फोग्लिसरिक एसिट अग हमारे जो ATP और NATPH2 है हो हमारे कम हो चुके हैं खतम हो चुके हैं तो हमारा PGA से reduction होके PGAL बनना यह कहें glycerol 3-3 phosphate बनना कम हो जागा क्यों क्योंकि यहां पर हमारा ATP यूज होगा और NADPH2 यूज होगा फिर इस G3 phosphate से हमारा क्या बनेगा regenerate होगा क्या ribulose bisphosphate ओके और यहां पर हमारे ATP यूज होगा तो हमारे ATP और NADPH2 पहले से हमें कम है क्योंकि हमने light off कर दी है तो हमारा PGA की जो concentration है वो तो increase होगी बट्चो हमारा ribulose bisphosphate है या glycerol 2-3 phosphate है इनकी concentration नहीं बढ़ पाएगी क्योंकि हमारे पार इनने reduce करने के लिए PGA को reduce करने के लिए ATP और NADPH2 की कमी है थोड़ा थोड़ा बढ़ेंगी पड़ इतना नहीं बढ़ पाएंगी कितनी PGA की concentration बढ़ेंगी तो हमारा जिस compounding concentration बढ़े थी ए वो तो हो जाएगा हमारा phosphoclecal aldehyde बट जो हमारा B compound है B compound होगा हमारा RUP-P-ribulose bisphosphate तो हम जाएंगे 4th option के साथ थेक्टियू क्लासिक स्ट्वेल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्सो पर